हे एवरीवन, स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से बिहार बोर्ड के number one channel Bihar board study पे। जी दोस्तों, यानी आज के क्लास में हम लोग कवर करने वाले हैं इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2022 के एनुअल एग्जाम का मॉडल सेट को कवर करेंगे जो हिस्ट्री का है। आपको बता दें मॉडल सेट जो है बिहार बोर्ड का ऑफिशियली है और ऑफिशियली मॉडल पेपर से आपको यानी 60% जो है ऑब्जेक्टिव आपके फाइनल एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। तो इसलिए इस वीडियो को पूरी तरह से लास्ट तक जरूर देखिएगा, इससे आपको काफ़ी लाभ होने वाला है। अगर आपका तैयारी बिल्कुल जीरो प्रतिशत है और अभी तक आप अगर तैयारी नहीं किए हैं तो आप इस मॉडल सेट को अच्छे से देख लीजिए, अच्छे से रिविजन कर लीजिए, या आपको इसका आंसर मालूम है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे कितने सारे क्वेश्चन आप जो है अपने से सॉल्व कर पा रहे हैं। तो चलेगा इसको शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोग से मेरा छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगा कि अभी तक अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ में अपने दोस्तों में एक बार जम करके शेयर कर देंगे। तो आपको टाइम का जो मिलेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का आपका टाइमिंग रहेगा, ठीक है, जिसमें आपको एक सौ ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा, जिसमें से आपको पचासी ऑब्जेक्टिव का आंसर देना है। उसी तरह आपको यानी तीस यानी जो है आपका लघुत्तरीय पूछा जाएगा, जिसमें से आपको यानी पंद्रह का ही आंसर देना है, ठीक है, कितना का यानी पंद्रह का ही आंसर देना है। उसके बाद आपको क्या पूछा जाएगा, दीर्घ उत्तरीय आपका आठ रहेगा, आठ में से आपको यानी कितना का देना है, चार का ही आंसर देना है, ठीक है। तो यानी कुल मिलाकर के जो प्रश्न की संख्या रहेगा आपको एक सौ अड़तीस रहेगा और आपको जो है इसमें ही आपको आंसर इस प्रकार का यानी कुछ दिया हुआ रहेगा, इंस्ट्रक्शन फॉर द कैंडिडेट, ये सारा चीज़ आपका दिया हुआ रहेगा। परीक्षा के लिए कुछ निर्देश दिया हुआ है, ये सारा निर्देश तो आप जानती हैं, तो इसको बताने की हमें ज़रूरत नहीं है, आप खुद जानती हैं। तो चलेगा इस सो हम लोग शुरू करते हैं बिना समय वेस्ट करते हुए। तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का रहेगा, सेक्शन ए और सेक्शन बी में आपका डिवाइड रहेगा। तो सेक्शन ए में जो आपका रहता है वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहता है, जिसमें आपको प्रश्न संख्या एक से लेकर एक सौ तक के चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से आपको एक ही सही करना है। अपने द्वारा चुने गए सही विकल्प को ओएमआर सीट पर आपको यानी क्या होता है, यानी ओएमआर सीट पर यानी चिन्हित करना होता है, ठीक है। हंड्रेड क्वेश्चन में आपको कितना का ही पचासी प्रश्न का ही आपको जो है ओएमआर सीट पर आपको यानी चिन्हित करना है, राइट। तो चलिए गाइस सो शुरू करते हैं।
कह रहा है कि 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी, ठीक है। पहला ऑप्शन नज़ारा सानी, विलियम जॉन्स, माधव स्वरूप वत्सव, राखाल दास बनर्जी। तो इसका राइट जो आंसर हो जाएगा आपको पता ही होगा कि राखाल दास बनर्जी होगा, option number D right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपकी स्क्रीन पे है। कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने किया था? तो ये देखिए आपकी स्क्रीन पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, कनिंघम महोदय, फलीट, डीसी सरकार, विलियम जॉनसन। तो देखिए कोलकाता में जो एशियाटिक सोसाइटी की जो स्थापना किया गया था वो किसके यानी विलियम जॉन्स के द्वारा किया गया था सत्रह सौ सत्तावन में, ठीक है। Option number D will be the right answer हो जाएगा। तो चलिए गाइस, तो फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं, थोड़ा सा स्पीड में करेंगे क्योंकि हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, बहुत समय लग जाएगा। तो देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित है। जैसे कि आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, मोहनजोदड़ो यानी किस नदी के किनारे स्थित है, यानी सिंधु नदी के किनारे स्थित है। आपको एकदम कुछ भी हंड्रेड परसेंट यानी यूनिक आंसर मिलेगा, आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। लोथल कहाँ स्थित है, आपकी स्क्रीन पर है, लोथल कहाँ स्थित है, गुजरात, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, पंजाब। तो इसका राइट आंसर आपको बताना है, लोथल जो है यानी कहाँ स्थित है, जल्दी बताएंगे इसका आंसर क्या होगा।
ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी गुजरात। लोथल कहाँ है? यानी ऑप्शन नंबर ए यानी गुजरात में स्थित है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपकी स्क्रीन पर है। भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? यानी भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? पहला ऑप्शन में लॉर्ड कर्जन दिया हुआ है, दूसरा में अलेक्जेंडर कनिंघम दिया हुआ है, तीसरा में आपका दयाराम साहनी दिया हुआ है, चौथा में लॉर्ड डलहौजी दिया हुआ है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? यानी option number B will be the right answer हो जाएगा इसका, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इसमें क्या कह रहा है। छठा नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है कि कनिष्क का राजारोहण कब हुआ, ठीक है, हुआ था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी अठहत्तर ईसा पूर्व, ठीक है। Option number B will be the right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। ध्यान से देखिएगा अर्थशास्त्र किसने लिखा था, यानी अर्थशास्त्र जो है वो किसने लिखा है, यानी कौटिल्य, वाणभट्ट, कालिदास, औषध। तो जैसे कि पता होगा कि यानी जो अर्थशास्त्र जो लिखा है तो यानी कौटिल्य चाणक्य के द्वारा लिखा गया। Option number A will be the right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। गुप्तों के काल में कौन चीनी यात्री भारत आया था? तो जैसे पता होगा कि गुप्तों के काल में जो आया था वो फाह्यान आया था। Option number C right answer हो जाएगा इसका। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। महाभारत की रचना किस भाषा में हुआ है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पर है। धम्म की शुरुआत किसने की है? आपके स्क्रीन पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर आपको बताना है। चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक, कनिष्क, समुद्रगुप्त। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? धम्म के सूत्र यानी जो, जो शुरुआत जो किया गया था नहीं अशोक के द्वारा किया गया था। गाइस अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक कर देंगे। अगर जो नए बार पहले बार मेरे चैनल विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस तरह के मैं सभी मॉडल सेट का आप लोगों का आंसर की बहुत ही जल्दी यानी अपलोड करने वाले हैं, तो आप लोग मेरे चैनल के साथ बने रहेंगे। चलिए फिर यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है कि महावीर का बचपन का नाम क्या था, यानी महावीर का जो बचपन का नाम था तो यानी क्या था, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, यानी तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, चलिए बताएंगे आप लोग। Option number C will be the right answer हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी यानी क्या हो जाएगा, सॉरी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी वर्धमान हो जाएगा। Option number B will be the right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है कि प्रथम जैन संगीति कहाँ हुई थी? पाटलिपुत्र, वाराणसी, राजगृह है, वैशाली। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। श्वेतांबरा और दिगंबरा का किस धर्म से संबंधित है? हिंदू, बौद्ध, शिव, जैन। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D will be the right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। स्तूप किस धर्म से संबंधित है? स्तूप किस धर्म से संबंधित है? तो जैसे कि पता होगा कि यानी बौद्ध धर्म से संबंधित है। Option number C right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। क्या कह रहा है कि सुत्त पिटक किस धर्म से संबंधित है? जैन, बौद्ध, हिंदू, शैव। तो जैसे कि पता होगा कि सुत्त पिटक जो है किस धर्म से, यानी वो बौद्ध धर्म से संबंधित है। Option number B right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। बाबरनामा क्या है? यात्रा वृत्तांत, धर्म साहित्य, आत्मकथा, लोकगीत। राइट आंसर क्या हो जाएगा? यानी आत्मकथा है वो बाबर का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। ध्यान से देखिएगा, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या कह रहे हैं इसमें, कुतुब मीनार का निर्माण किसने किया था, यानी कि कुतुब मीनार का जो निर्माण जो है यानी किसके द्वारा यानी आरंभ किया गया था। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी कुतुबुद्दीन ऐबक। और आपको पता ही होगा कि कुतुबुद्दीन का निर्माण जो पूरा जो कार्य किया गया था वो इल्तुतमिश के द्वारा किया गया था, ठीक है।
चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पर है। नंबर अठारह आपका स्क्रीन पे आ चुका है, ध्यान से देखिएगा इसमें क्या कह रहा है कि जजिया यानी जिजिया यानी किससे लिया जाता था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, ये बहुत बार मैं आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ और ये आप लोग जानते भी हैं, तो इसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपकी स्क्रीन पर है। अंतिम मुगल बादशाह यानी अंतिम मुगल सम्राट कौन था, यानी अंतिम मुगल बादशाह जो है वो कौन था, तो आपको पता होगा कि वो अंतिम मुगल बादशाह जो थे तो यानी बहादुर शाह जफर थे, ठीक है। Option number D right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपकी स्क्रीन पर ध्यान से देखिएगा। दीन इलाही संबंधित है, जैसे कि पता होगा कि दीन इलाही यानी किससे संबंधित है, यानी अकबर से संबंधित है, जो यानी वो पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी में यह धर्म चलाया गया था, ठीक है, तो इसलिए अकबर होगा। Option number C right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। अकबर अकबर के काल में राजस्व व्यवस्था किसके नियंत्रण में थी, ठीक है। आपके स्क्रीन पे चार ऑप्शन ऑप्शन दिया हुआ है, यानी बीरबल, ठीक है, बीरबल दिया हुआ है, बेरम दिया हुआ है, मानसिंह, टोडरमल दिया। फिर क्वेश्चन को एक बार देख लीजिए, अकबर के काल में राजस्व व्यवस्था किसके नियंत्रण में थी, यानी जो राजस्व व्यवस्था का जो अध्यक्ष बनाया गया था ये किसे बनाया गया था। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसका आंसर आप हमें दे सकते हैं। तो इसका राइट आंसर जो आपका हो जाएगा यानी टोडरमल हो जाएगा, यानी option number D right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पर ध्यान से देखिए, पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था, यानी पानीपत का जो द्वितीय युद्ध जो हुआ था आपको पता होगा कि यानी पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था और पंद्रह प्रथम जो हुआ था वो पंद्रह सौ यानी छब्बीस में हुआ था और सत्रह सौ इकसठ में तीसरा हुआ है, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा आप लोग, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। कृष्णदेव राय किस वंश का राजा था, यानी कृष्णदेव राय किस वंश का राजा था, राजा था तो आपको पता होगा कि कृष्णदेव जो थे वो तुलु वंश के राजा थे। Option number C right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे है, निकोलो कॉन्टी किस शासक के कार्यकाल में आया था। निकोलो कॉन्टी जो है किस शासक के काल में आया था, आपको पता होगा कि देवराय प्रथम के काल में जो आए थे वो, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। ध्यान से देखिएगा, किस राज्य को हम्पी के नाम से जाना जाता है, किस राज्य को हम्पी के नाम से जाना जाता है, मौर्य, गुप्त, बहमनी, विजयनगर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी विजयनगर के नाम से जाना जाता है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। ध्यान से देखिएगा इसमें क्या करा, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है, यानी प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर जो है कहाँ स्थित है, आपको पता होगा, यानी ये हम्पी में स्थित है। Option number A right answer हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। ध्यान से देखिएगा, दिल्ली सल्तनत की स्थापना कब हुई थी, यानी दिल्ली सल्तनत का जो स्थापना हुआ था यानी कब हुआ था, बारह सौ छः ईस्वी में, बारह सौ छब्बीस, बारह सौ छप्पन, बारह सौ सत्तावन। तो आपको पता होगा कि यानी बारह सौ छः ईस्वी यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, तलवंडी किसका जन्म स्थान था, कबीर का, नानक का, रैदास का, मीरा का। तो आपको पता होगा यानी तलवंडी जो था यानी किसका था, यानी गुरु नानक, तलवंडी किसका स्थान था, यानी Guru Nanak. Option number A B will be the right answer हो जाएगा। Option number B will be the right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। ध्यान से देखिएगा, उत्तर भारत में भक्त आंदोलन का आरंभ किस संत ने शुरू किया, ठीक है, रामानंद, कबीर, चैतन्य, नानक। तो आपको पता होगा उत्तर भारत में जो किया गया था ये रामानंद जी के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पर आ चुका है। मेगस्थनीज किस किस देश का रहने वाले थे, यानी मेगस्थनीज जो है वह किस देश का रहने वाला था, यूनान का, चीन का, इटली का, मोरक्को का। तो जैसे कि पता होगा मेगस्थनीज यानी क्या के थे, यानी मोरक्को के थे, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। बहुत ही स्पीड लेके चल रहा हूँ क्योंकि हम लोग बहुत ज़्यादा यानी क्वेश्चन कवर करना है। और इसमें आपको यानी हंड्रेड ऑब्जेक्टिव दिया हुआ है। इसमें हंड्रेड ऑब्जेक्टिव आप सोच लीजिए कि हंड्रेड ऑब्जेक्टिव में आपको फिफ्टी का ही जवाब देना। कोई बच्चा है ऐसा, कमजोर से कमजोर भी बच्चा रहेंगे तो फिफ्टी का फिफ्टी मार के आना चाहिए। आप लोगों को पहले बता दिए कि अब की बार यानी 400 प्लस पार होना चाहिए, यानी 450 प्लस पार सब बच्चे का होना चाहिए, एकदम पूरा एकदम सब बच्चे का, जितने भी मेरे पास क्लास कर रहे हैं जितने भी बच्चे, ठीक है। तो एक बार आप लोग वीडियो को जम करके शेयर कर दीजिए, मैं आपके लिए इतना मेहनत कर रहा हूँ। और चैनल में अगर न्यू है, पहले बार है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए, तो क्या कह रहा है कि अफसानी यानी अफनासी निकेतन कौन था, राजदूत था, यात्री था, लेखक था, व्यापारी था। तो जैसे कि पता होगा यानी अफसानी, अफसानी जो निकेतन था यानी क्या था, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जल्दी बताना है, ठीक है। ये बहुत ईजी क्वेश्चन है। चलिए फिर हम लोग यानी नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। इब्न बतूता किस देश के यात्री था, यानी इब्न बतूता किस देश के यात्री था, आपको पता होगा कि इब्न बतूता जी थे यानी मोरक्को के थे, ठीक है। Option number A right answer हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया, यानी पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया गया था, पंद्रह सौ पंद्रह, पंद्रह सौ बारह यानी पंद्रह सौ दस, पंद्रह सौ नौ। क्या होगा इसका राइट आंसर, तो पुर्तगालियों ने गोवा पर जो अधिकार जो किया गया था वो पंद्रह सौ दस में किया गया था, यानी option number C right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन को। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे है, ध्यान से देखिएगा इसको। क्या कह रहा है इसमें कि ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुआ था, तो ईस्ट इंडिया कंपनी जो स्थापना हुआ था आपको पता होगा कि सोलह सौ ईस्वी में यानी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुआ था, जो सबसे पहले कोलकाता में आए थे, ठीक है। जो option number A will be the right answer हो जाएगा था। और इसका अगर पूछा जाए कि ये ईस्ट इंडिया कंपनी किसके द्वारा बनाया गया है, तो ये अंग्रेजों के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पर ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है कि उलगुलान विद्रोह का नेता यानी कौन था, उलगुलान जो विद्रोह था तो इसका नेता जो है यानी कौन होगा, तो ये आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर बताना। पहला ऑप्शन में सिद्धू, गोमधर कुंवर, ठीक है, चीतर सिंह, उसके बाद बिरसा मुंडा। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, यानी Birsa Munda, option number D right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। दक्कन दंगा आयोग कब गठित हुआ था, जैसे दक्कन दंगा आयोग जो होता, दक्कन दंगा आयोग कब गठित हुआ था, यानी अठारह सौ पचहत्तर में, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। ध्यान से देखिएगा, कार्नवालिस कोड कब बना, यानी कार्नवालिस कोड जो है वो कब बना था, यानी सत्रह सौ पचहत्तर में, सत्रह सौ तिरानवे में, सत्रह सौ संतानवे, अठारह सौ पाँच में। तो कार्नवालिस कोड जो है बना गया है, यानी कब बना था, यानी सत्रह सौ तिरानवे बना था, option number B right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पर है। अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया, यानी अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया, वारेन हेस्टिंग्स, ठीक है, वेलेस्ली, कार्नवालिस, रिपन, ठीक है। तो अस्थायी बंदोबस्त यानी किसने, किसने लागू किया गया था, तो आपको पता होगा कि अस्थायी बंदोबस्त जो वो कार्नवालिस कोड के द्वारा लागू किया गया था, option number C right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है, ध्यान से देखिएगा। कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई, यानी कलकत्ता में जो सर्वोच्च न्यायालय की जो स्थापना किया गया था यानी कब, कब किया गया था? तो जैसे पता होगा कि कलकत्ता में जो सर्वोच्च न्यायालय की जो स्थापना यानी सत्रह सौ सत्तावन में किया गया था। आपको पहले ही पहले बता दिया था इस वीडियो में कि सर्वोच्च न्यायालय यानी सत्रह सौ सत्तावन में विलियम जॉनसन के द्वारा यानी किया गया था। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपकी स्क्रीन पे प्लासी का युद्ध यानी कब हुआ था। आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है यानी पंद्रह सौ पचहत्तर, पंद्रह सौ सत्तावन, पंद्रह अच्छा सोलह सौ छप्पन, सत्रह सौ सत्तावन। तो आपको पता होगा कि यानी जो प्लासी का जो युद्ध हुआ था तो यानी कब हुआ था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी सत्रह सौ सत्तावन में, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। ध्यान से देखिएगा, वीर कुंवर सिंह का जन्म कहाँ हुआ था, यानी वीर कुंवर सिंह का जन्म कहाँ हुआ था। आपको पता होगा कि वीर कुंवर सिंह का जो जन्म होगा तो यानी कहाँ हुआ था, यानी जगदीशपुर में हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी जगदीशपुर में। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है इसमें, दी ग्रेट रिबोलियन नामक पुस्तक ने यानी किसने लिखा था, ठीक है। तो आपको इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो इसके जो राइट जो आंसर हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, यानी जेम्स रॉन्ट्स हो जाएगा, यानी ऑटोम हो जाएगा। देख लीजिएगा इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज लग रहा है, अगर इसका राइट आंसर आपको पता है तो हमें बता देंगे, हम कंफ्यूज हैं, चाहे ये होगा या ये होगा। अब इसमें से आपको अगर राइट आंसर मालूम है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएंगे, उसका हम पिन कर देंगे, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पर आ चुका है। ध्यान से देखिएगा इसमें क्या कह रहा है कि लखनऊ से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व यानी किसने किया था, रानी लक्ष्मीबाई, बेगम हजरत महल, उसका चार चौथा तीसरा ऑप्शन है वीर कुंवर सिंह, नाना साहेब। तो आपको जैसे कि पता होगा कि यानी जो लखनऊ से अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह जो किया गया था यानी किसके द्वारा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व यानी बेगम हजरत महल के द्वारा यानी किया गया था, यानी option number B will be the right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग यानी नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पर आ चुका है। तो चलिए आपका नेक्स्ट स्क्रीन पर क्वेश्चन को देखिएगा, आप क्या कह रहे हैं इसमें कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था, यानी Lord Clive, Lord Bentinck, Lord Canning, Lord Dalhousie. तो आपको पता होगा कि यानी लॉर्ड कैनिंग था, option number C right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। वास्को डी गामा भारत कब आया था? आपको पता होगा कि बीस मई चौदह सौ अंठानवे को वास्को डी गामा भारत आए थे, ठीक है। Option number A will be the right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पर आ चुका है। ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है कि कौन सा भारतीय नगर सात द्वीपों का नगर कहा जाता है। आपको पता होगा कि सात द्वीपों का जो शहर जो कहा जाता है वो मुंबई को कहा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है कि गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है, यानी गेटवे ऑफ इंडिया जो है वो कहाँ स्थित है, मुंबई, दिल्ली, मद्रास, कोलकाता। तो आपको पता होगा गेटवे ऑफ इंडिया जो है वो मुंबई में स्थित है, मुंबई में option number A right answer हो जाएगा। फिर फिर देखते हैं इसमें क्या कह रहा है कि तीन कटिया पद्धति जुड़ी है। तो जैसे कि पता होगा इसके बारे में आपको पूरी तरह से मैं बताया था कि तीन कटिया पद्धति जो जुड़ी है वो नीली के खे-, नील के खेती से जुड़ी हुई है, जो किसानों से यानी तीन कटिया पद्धति के हिसाब से यानी कर वसूला जाता था, तो जो काफ़ी वहाँ के किसान यानी परेशान हो गया था, जिसे महात्मा गांधी को उन लोग अपना इस आंदोलन का नेतृत्व चुना था और उसके माध्यम से इसका काफ़ी विरोध हुआ था। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यानी सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं कि 1919 को भारत के सरकार, भारत सरकार अधिनियम को कहा जाता है, यानी 1919 के भारत सरकार अधिनियम को कहा जाता है। तो रोलट अधिनियम कहा जाएगा क्योंकि 1919 में पारित किया गया था। Option number C right answer हो जाएगा। ठीक है, चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पर आ चुका है। ध्यान से देखिएगा इसमें क्या कह रहा है कि चौरी चौरा कांड कब हुआ, यानी चौरी चौरा कांड यानी कब हुआ था, उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ इक्कीस, उन्नीस सौ बाईस। तो इसका राइट आंसर जो क्या हो जाएगा यानी आपका स्क्रीन पे है, ध्यान से देखिएगा इसमें क्या कह रहा है। तो चौरी चौरा कांड उन्नीस सौ बाईस में होता, option number D right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। स्वराज दल का गठन कब हुआ, यानी स्वराज दल का जो गठन जो हुआ था यानी कब हुआ था, उन्नीस सौ इक्कीस, उन्नीस सौ तेईस, उन्नीस सौ पच्चीस, उन्नीस सौ सत्ताईस। इसका राइट आंसर जो हो जाएगा तो option number B right answer हो जाएगा। ठीक है, चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पर, ध्यान से देखिएगा इसमें क्या कह रहा है कि गांधी जी पेशे से क्या था, गांधी जी पेशे से क्या थे, शिक्षक, चिकित्सक, व्यापारिक, वकील। तो आपको पता होगा कि वो वकील थे जो अफ्रीका गए थे, दक्षिण अफ्रीका गए थे वो। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, लॉ करने के लिए। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। शेर ए पंजाब के नाम से किसे जाना जाता था, यानी शेर ए पंजाब के नाम से किसे जाना जाता था, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्रपाल, भगत सिंह। तो आपको पता होगा कि शेर पंजाब के नाम से यानी लाला लाजपत राय के नाम से जाना जाते थे। Option number B right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। कांग्रेस के किस अधिनियम में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित हुआ था, तो आपको इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना फिफ्टी फोर का। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। ध्यान से देखिएगा इसमें क्या कह रहा है कि द्वितीय विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ था, उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ चवालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस। तो द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनचालीस से शुरू हुआ था और उन्नीस सौ पैंतालीस तक चला था। इसका option number C right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पर आ चुका है। ध्यान से देखिएगा इसमें क्या कह रहा है कि फिफ्टी सिक्स का पाकिस्तान शब्द के जन्मदाता कौन थे, पाकिस्तान शब्द के जन्मदाता कौन थे। आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, चौधरी रहमत अली। ठीक है, option number C right answer हो जाएगा। अब फिर कह रहा है कि स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था, स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था, Lord Curzon, Lord Mountbatten, C Rajagopalachari, इनमें से कोई नहीं। तो आपको पता होगा कि लॉर्ड माउंटबेटन होगा। जब भारतीय बोला स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था, यहाँ अगर स्वतंत्र भारत के भारतीय बोलता तब सी राजगोपालाचारी होता, बट यहाँ भारत के जो प्रथम जो बोला जाता है स्वतंत्र भारत का, तो इसीलिए सिर्फ ऑप्शन नंबर बी होगा इसका राइट आंसर। ठीक है, चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपकी स्क्रीन पे। सभी भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे, जैसे कि पता होगा संविधान सभा के जो अध्यक्ष थे अस्थायी अध्यक्ष, तो उसे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कहा जाता है, यानी अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा और प्रारूप समिति का अध्यक्ष जो थे वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे। ठीक है, ये इसके बारे में आपको पूरा कंफ्यूज नहीं होना, एकदम हंड्रेड परसेंट डिटेल्स आपको श्योर याद रखना है, क्योंकि इससे आपको एक या दो क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं और लगभग आपको पूछेंगे इस बार हंड्रेड परसेंट मैं आपको कह रहे हैं कि वो सवाल पूछ ही दिया आप लोगों को। ठीक है, चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपकी स्क्रीन पर, भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता है, यानी भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता है। तो आपको पता होगा कि भारत के जो लौह पुरुष जी है तो वो सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम से यानी जाने जाते थे, जो लौह पुरुष के नाम से जाने जाते थे, ठीक है। चलिए फिर देखते हैं किसने कहा है कि राष्ट्रीय गान किसने लिखा था, यानी राष्ट्रीय गान किसने लिखा था, बंकिम चंद्र चटर्जी, रविन्द्रनाथ टैगोर, अरविंद घोष, मोहम्मद इकबाल। तो इसको पता होगा कि रविन्द्रनाथ टैगोर होगा, option number B right answer हो जाएगा। चलिए हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था, यानी हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था, आपको पता होगा कि हड़प्पा सभ्यता का जो सबसे बड़ा नगर था तो वो मोहनजोदड़ो था, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है। बहुत ही ईजी क्वेश्चन और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो गाइस आप लोगों को बताते हैं कि वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग हो रहा है, तो हमें चाहिए कि ये दूसरा पार्ट इसके लिए लेके आना चाहिए, क्योंकि इतना लॉन्ग में आप लोग थोड़ा ये हो जाएंगे, इसलिए तो हमें दूसरा पार्ट यानी बहुत जल्द लेके आ रहे हैं। अगर गाइस वीडियो अगर पसंद आया तो मैं आपके लिए इतना मेहनत किया हूँ, आप वीडियो को एक बार जम करके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, और आप चैनल में पहले बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और मैं वीडियो को लाइक कर देंगे, ठीक है। तो यहीं तक मैं वीडियो को एंड करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।